अगर हम ट्रेंड की बात करें तो तो भी पॉसिटिव बनावा और देखी ये मार्केट ऐसा है जहां पर आपको हर गिरावट पे खरीदारी करनी है लेकिन एक रेंज है अगर आपके तरफ देखें तो 18300 के आसपास जहां पर 20 डे मुविंग आवरेज है 250 के आसपास वह एक जरूर है लेकिन क्योंकि निफ्टी लगातार 18000 के आसपास सपोर्ट ले रहा है तो जब तक 18000 के ऊपर ट्रेट करता रहेगा हर गिरावट पे खरीदारी करने की रायरा है कि इंतजार केवल यही करना है कि 20 डे जब मूविंग आवरेज ब्रेप होंगे तो आपको कम से कम 300 पॉइंट का तेजी देखने को मिले के और उसके इसमें 18600 के आपको टार्गेट सेट करने हैं तो ट्रेंट पॉजिटिव है इसके आपको पॉजिशन में बने रह सकते हैं गिरावट पे खरीदारी कर सकते हैं और 18000 के स्टॉप्रस रख सकते हैं